नमस्ते शायद इतनी ठंड में पहली बार परिक्षा पे चर्चाप हो रही है आम तोर पर फरवरी में करते हैं लेकिन अब विचार आया कि आप सब को 26 जन्वरी का भी लाब मिले फाइदा उठाया ना जो बहार के हैं उन्होंने गहे थे करतावे पप्पे कैसा लगा बार अच्छा लगा अच्छा गर जाके क्या बताएंगे कुछ नहीं बताएंगे अच्छा साथियों समय ज़्यादा लेता नहीं हूँ मैं लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि ये परिक्षा पे चर्चा मेरी भी परिक्षा है और देश के कोटी कोटी विध्यार्थी मेरी परिक्षा ले रहे है और मुझे ये परिक्षा दिने में खुशी होती है आनन दाता है क्योंकि मुझे जो सवाल मिलते हैं लाखों की तादाद मैं भहुत प्रोएक्टिव ली बच्चे सवाल पूछते हैं अपनी समस्या बताते हैं व्यक्तियत पीड़ा भी बताते हैं मेरे लिए बड़ा सोभाग्य है कि मेरे देश का युवा मन क्या सोचता है कि इन उल्जनों से गुजरता है देश से उसके अपिक्षा है क्या है सरकारों से उसके अपिक्षा है क्या है उसके सपने क्या है संकल्प क्या है याने सचमुच मेरे लिए ये बहुत बड़ा खजाना है और मैं तो मेरी सिस्टिम को कहा हुआ है कि इन सारे सवालों को इखटा करके रखिए कभी 10-15 साल के बाद मुखा मिलेगा तो उसको सोशल साइंटिस्टों के दुवारा उसका एनालीसिस करेंगे और पीडी बदलती जाती है वैसे स्थीतियां जैसे बदलती जाती है वैसे उनके सपने उनके संकल्पों की सोच कैसे बहुत माइक्रो तरीके से बदलती है इसका एक बहुत बड़ा फिसिस शायद ही यतना सेंपल किसी का पात नहीं होगा जी तक आप लोग मुझे सवाल पूछ करके भेजते है चलिए लंबी बाते नहीं करते हैं मैं चाहूंगा कि कहीं से शुरू करें तक हर बार मेरे पर एक शिकायत आती है कि साब ये कारकम बहुत लंबा चलता है आपका क्यामत है लंबा चलता है लंबा चलना चाहिए अच्छा मुझे और कोई काम करना नहीं है अच्छा ठीक है आपकी के लिए हो पताईए क्या करेंगे कौन पहले पूछते हैं दुनिया को बदनने की तमना हो अगर दुनिया को नहीं खुद को बदनना सीखे माननिय प्रधानमंत्री जी आपका प्रेरक एवं ज्ञान वर्दक उद्बोधन सदैव हमें सकारात्मक उर्जा एवं विश्वास से भर देता है आपके ब्रिहत अनुभव एवं ज्ञान पूर्ण मार्ग दर्शन की हम सब उत्सुकता से प्रतिक्षा कर रहे हैं माननिय आपके आशिरवाद एवं अनुमत्य से हम इस कारेकरम का शिभारम करना चाते हैं धन्यवाद माननिय वर्द माननिय प्रधान मंत्री जी अपनी समरिध्ध सांस्कृतिक विरासत और स्थापत्य सौंदर्य के लिए प्रसिद्ध शहर मदुरई से अश्विनी एक प्रश्न पूछना चाहती है अश्विनी क्रिपयापना प्रश्न पूछिए Honorable Prime Minister Sir, Namaskar. My name is Ashwini. I am a student of Kendra Vidyalya No. 2 Madurai, Tamil Nadu. My question to you sir is, how do I deal with my family disappointment if my results are not good? What if I don't get the marks I am expecting? Being a good student is also not an easy job. Expectations of others become so high that the person who is giving exam gets so much stress and they go into depression. Nowadays, it is common for students to cut their hands and become irritated and there is no one they could trust with their feelings. Kindly guide me on this. Thank you sir. Dhanyavad Ashwini Honorable Prime Minister Sir, Navteesh Dagur hails from the heart of India's capital Delhi, the imperial seat of several empires with his charming blend of a grand medieval history and amazing architectural style. Navteesh is seated in the hall and wishes to discuss an identical issue through his question. Navteesh, please ask your question. Good morning. Honorable Prime Minister Sir, I am Navteesh Jagur of Kendra Vidyalya, Pitampura, Delhi region. Sir, my question to you is, how do I deal with my family's situation when my results are not good? Kindly guide me sir. Thank you very much. Thank you Navteesh. I have been, because our relationship with K या महाद्व करते हैं कि यह महादव पूर्ण मुद्द्दह कई छात्रों और इसे हल करने के लिए आपका मार्क डर्षन चाहते हैं है आश्विनी आप क्रिकेट खेलती है क्या क्रिकेट में गूगली बॉल होता है, निशाना एक होता है, दिशा दूसरी होती है, मुझे लगता है कि आप पहले इप बॉल में मुझे आउट करना चाहती हो, अगर परिवार के लोगों के आपके से बहुत अपिक्षा होना, बहुत स्वाबावी कहने है, और उसमें कुछ गलत भी नहीं है, लेकिन अगर परिवार के लोग अपेक्षाएं सोशल स्टेटस के कारण कर रहे हैं, तो वो चिंता का विशे है, उनका सोशल स्टेटस का उन पर इतना दबाव होता है, उनके मन पर इतना परभाव होता है, कि उनको लगता है कि जब सोसाइटी में जाएंगे तो बच्चों के लिए क्या बताएंगे, अगर बच्चे भीख हैं, तो कैसे उनके सामने चर्चा करेंगे, और कभी कभी माबाब भी आपकी छम्ता को जानने के बावजुद भी, अपने सोशल स्टेटस के कार, अपने आस पास के साथियों दोस्तों में कलब में जाते हैं, सब्सक्राइटी में जाते हैं कि तालाब में कपड़े दोए जाते हैं बैठते हैं बाते करते हैं बच्चों की बाते निकलती हैं फिर उनको इक इन्फिरिटी कॉंप्लेक्स आता है और इसलिए बाहर बहुत बड़ी-बड़ी बाते बता देते हैं अपने बच्चों के लिए और फिर दिरे दिरे वो इंटर्नलाइज कर लेते हैं और फिर घर में आकर के भी वोही अपेशाई करते हैं और समाज जीवन में ये सहच प्रभृत्ती बनी हुई है दूसरा आप अच्छा करेंगे तो भी हर कोई आपसे नई अपेशा करेगा हम तो राजनीती में हैं हम कितने ही चुनाओं क्यों नहीं जीत ले लेकिन ऐसा दबाव पैदा किया जाता है कि हमें हारना ही नहीं है दो सो लाए हैं तो बोले धाई सो क्यों नहीं लाए धाई सो लाए तो तीन सो क्यों नहीं लाए तिन सो लाए तो साड़े तिन सो क्यों नहीं लाए चारों तरफ से दबाव बनाये जाता है लेकिन क्या हमें इन दबावों से दबना चाहिए क्या पल भर सोचिए कि आपको जो दिन भर कहा जाता है चारों तरफ से जो सुना जाता है उसी में अपना समय बरबात करेंगे कि आप अपने भीतर देखेंगे अपनी क्षमता अपनी प्रावरिटी अपनी आवश्रक्ता अपने इरादे थोड़ा हर अपेक्षाओं को उसके साथ जोड़िए आप कभी क्रिकेट मैच देखने गए होंगे तो आपने देखा होगा कि क विच बेशमेंड्द खिलने के लिए आते हैं में और पूरा स्टेलियुको हज़ार लोग होते हैं स्टेटियाम में गवे चिल्हाना सरू करता है आप चॉक्क चॉक्क चॉक्कचा चॉक्का चॉक्का सख्का संसलुक्च क्या वो ओडियंस की डिमांड के upर आव मैं चोगि चिलाते रहे, कितना ही चिलाते रहे, उसका ध्यान उस बॉल पर ही होता है, जो आ रहा है, उस बॉलर के माइन को स्टडी करने की कोशिश करता है, और जैसा बॉल है वैसे ही खेलता है, न की ओडियन्स चिलाता है, फोकस रहता है अगर आप भी अपनी एक्टिविटी में फोकस रहते हैं तो यह आपके जो कुछ भी धबाव बनता है अपक्षाय बनती है कभी ने कभी आप उसको मिट्वित करेंगे आप उस संकटों से बहार आजाएंगे और इसलिए मेरा आपसे आगरह होगा कि आप दबावों के दबावों में न रहें हाँ कभी कभी दबाव को एनालिसिस कीजिए कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप स्वयम के भी से में अंडरेस्टिमेट कर रहे हैं आपके एक्षमता बहुत ह है लेकिन आप खूद ही इतने डिफिरेस्ट मेंटालिटी के हैं कि नया करने के लिए चोसोते नहीं तो कभी-कभी वह अपेक्षाएं बहुत बड़ी ताकत बन जाती है बड़ी उर्जा बन जाती है और इसलिए अपेक्षाएं माबाप को क्या करना है वहने पहले ही कहा सामाजी दमाओ में माबा अपने बच्चों पर दबाओ ट्रास्पर नहीं करना चाहिए लेकिन बच्चों ने अपनी क्षमता से कम भी अपने आपको नहीं आ करना चाहिए और दोनों चीजों की बर्द देंगे तो मुझे पक्का विश्वात है कि आप ऐसी समस्याओं को भ मानन ये प्रधान मंत्री जी आपका कोटी कोटी धन्यवाद आपके प्रेरक वच्चनों से अभिभावों को का अपने बच्चों के लिए समझने का मार्ग मिला है मानन ये प्रधान मंत्री जी चमबा प्रकृति के अंचुए सौंदर्यों को समेटे भारत के पैरिस के रूप में प्रसेद परवर्तिय नगर है चमबा हिमाचल प्रदेश से आरूशी ठाकुर अभासी माध्यम से हमसे जूड रही है आरूशी क्रिप्या अपना प्रशन पूछे माननिय प्रधान मंत्री जी नमश्कार मेरा नाम आरूशी ठाकुर है और मैं केंद्रे विद्याले बनी खेग धलाजी जिलाचंबा की कक्षा ग्यारनी की छात्रा हूँ माननिय मेरा आपसे यह प्रशन है कि परिक्षा के दौरान जो बात मुझे सबसे जादा परिशान करती है वो यह है कि मैं पढ़ाई कहां से शुरू करूँ मुझे हमेशा लगता है कि मैं सब कुछ भूल गई हूँ और मैं इसी के ही बारे में सोचती रहती हूँ जो मुझे काफी तनाव देता है कृपय कर्व मार दर्शन कीजिए धन्यवाद सर धन्यवाद आरुशी माननिय प्रधान मंत्री जी भारत में धान का कटोरा के नाम से प्रसिद्ध राजिय चतिस गड़ की राजधानी है रायपूर रायपूर की अदिती दिवान इसी समस्या पर अपनी मन की जिग्यासा का समाधान चाहती है अदिती अपना प्रश्ण पूछिए माननिय प्रधान मंत्री जी नमस्कार मेरा नाम अदिती दिवान है और मैं कृष्णा पब्लिक स्कूल रायपूर 36 गड़ मैं कक्षा बारवी की छात्रा हूँ मेरा आप से यह प्रश्ण है कि मैं इस बात को लेकर चिंतित रहती हूँ कि मुझे बहुत कुछ करना है लेकिन अन्तिम तक मैं कुछ भी नहीं कर पाती हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत सारे कार्य होते हैं यदि मैं अपना कोई कार्य समय पर पूरा कर भी लूँ तो और ज्यादा परिशान हो जाती हूँ क्योंकि फिर अन्यकारियों को करने में या तो बहुत ज्यादा देर लगा देती हूँ या तो उन्हें आगे तक के लिए टाल देती हूँ मैं यह जानने के लिए उच्छुक हूँ कि मैं अपने सारे काम सही समय पर कैसे पूरे करूँ धन्यवाद धन्यवाद अदिती, माने निय प्रधान मंत्री जी आरूशी और अदिती अपनी परीक्षा की तैयारी एवं समय के सदुपियोग पर आपका मार्क दर्शन चाहते हैं कृपिया उनकी समस्या का समाधान करें माने निय प्रधान मंत्री जी दिखी शिरफ परीक्षा के लिए नहीं वैसे भी जीवन में ताइम मेनेजमेंट की प्रती हमें जागरुक रहना चाहिए परीक्षा और नो परीक्षा आपने देखा होगा काम का धेर क्यों हो जाता है काम का धेर इसलिए हो जाता है इस समय पर उसको किया नहीं इसलिए और काम करने की कभी ठकान नहीं होती है काम करने से संतोष होता है काम नव करने से ठकान लगती है कि सामने दिखता है अरे इतना सारा काम इतना सारा काम रुशी की ठकान लगती है करना सुरू करें दूसरा आप कभी कागज पे अपना पैंसिल लेके डायरी पे लिखिए एक हफ्ते भर आप नोट कीजिए कि आप अपना समय कहां बिताते हैं अगर पढ़ाई भी करते हैं तो कितना समय किस विशे को देते हैं और उसमें भी शौटकट धुगते हैं कि बेसिक में जाते हैं बारिक्यों में जाते हैं थोड़ा अपना एक एनालिसिस कीजिए मैं पक्का मानता हूँ कि आपको ध्यान में आएगा कि आप जो आपकी पसंद की चीजे है उसी में सबसे ज़्यादा समय लगाते है और उसी में खोए रहते हैं फिर तीन विशे ऐसे हैं जो कम पसंद है लेकिन जरूरी है वो फिर आपको बोज नंग लेगा मैंने दो-दो घंटे महनत की लेकिन यह तो हुआ नहीं और इसलिए आप सिरफ पढ़ना दो घंटे ऐसा नहीं लेकिन पढ़ने में भी जब फ्रेश माइंड है तब जो सबसे कम पसंद विशे हैं आपको सबसे ज़्यादा कठीन लगता है ताई किजिए पहली 30 मिनिट इसको फिर एक पसंद की वाला विशे है 20 मिनिट उसको फिर थोड़ा कम पसंद वाला 30 मिनिट उसको आप ऐसा स्लैब बनाईए तो आपको रिलेक्शर संद भी मिलेगा और आपको धीरे धीरे उन विशेओं पर रूची बढ़ेगी जो आप नॉर्मली टालते हैं और अच्छे विशे में खोई रहते हैं और समय भी तो भोच जाता है आपने देखा होगा आप मैंसे जो लोग पतंग चगाते होंगे मजिद बत्मन में बहुत शौक था पतंग की जो माजा होता है दागा होता है वो कभी एक दूसर में उलज जाकर के एक दम से बड़ा गुच्छा बन जाता है अब बुद्धिमार इंसान क्या करेगा यू यू खीचेगा क्या ठाकट लगाएगा इसा नहीं करेगा तो दीरे से एक एक तार को पकड़ने कोशिश करेगा कि खुलने का रास्ता कहा है और फिर दीरे दीरे खुलेगा तो इतना बड़ा गुच्छा भी आराम से खुल जाएगा और सारा माजा सारा धागा एक जैसी जरुत है वैसा उसके हाट लग जाएगा हमें भी उस पर जोर जबर्दस्ति नहीं करनी है आराम से सोलूशन निकालना है और अगर आराम से सोलूशन निकालेंगे तो मुझे पक्का विश्वास है कि आप उसको बड़े धंग से करेंगे दूसरा आपने कभी घर में अपनी मा के काम को अबज़र्व किया है क्या यूं तो आपको अच्छा लगता है कि जैसे स्कूल जाए तो माने सब रेडिर करके लखा था सुब स्कूल जाना था माने सब तयार करके लख दिया था लगता तो बहुत अच्छा है लेकिन क्या कभी अफजर किया है कि मा का time management कितना बढ़िया है उसको पता है सुबह यह है तो मुझे 6 बजे करना पड़ेगा साड़ी 6 बजे यह करना पड़ेगा उसको 9 बजे जाना है तो यह करना पड़ेगा वो 10 बजे घर आएगा तो यह करन पड़ेगा है यानि इतना perfect time में जे management मा का होता है और जब कि काम सबसे ज़्यादा कि मा करती रहती है लेकिन किसी काम में उसको बोज अनुप पोड़ी होता है थक गई बहुत काम है बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं करती क्यों उसे मालूम है कि मुझे इतने घंटे में यह यह तो करना है और एक्स्ट्रा टाइम मिलता है तो भी वो चूप नहीं बैठती कुछ नों कोज अपना creative activity करती रहती है सुई धाका लेके बैठ जाएगी कुछ नों करती रहेगी रिलेक्ष करने के लिए भी उसने विवस्ता रखती है अगर मा की गत्वीद्य को धंग से अबजर करोगे तो भी आपको एज ए स्टूदेंट अपना time management का महत्व क्या होता है और time management ने दो गंटे चार गंटे ये तिन गंटे ये नहीं micromanagement चाहिए किस विशय को कितना time देना है किस काम को कितना time देना है और इतना बंधन भी नहीं डालने है कि बस छे दिन तक ये करूंगा ही नहीं क्योंकि मुझे पढ़ना है फिर तो आप थक जाओगे आप धंग से उसको distribute कीजिए समाई को जरूर आपको अलाब होगा धन्यवाद कि एससने को शुथ इस दिन तक याद कितना है ट्रिज्सक्ति प्रेज़ जरूर इस दितने को अच्टिप चट्यूर आपको शूरी डिश्ट्टी मुझें जरूर आपको प्लेइब जरू प्रूरू आपको जरूरू रुपेश is present here with us and needs your advice on a topic that is of vital significance. रुपेश, please ask your question. Good morning, Honorable Prime Minister Sir. My name is Rupesh Kasyap. I am a student of Class 9 from Swami Atmanand, Government English... रुपेश, चामेरा उस बच्ची पे लगाई है, हाँ. From Swami Atmanand, Government English Medium School, Darwha, District Buster 36. Sir, my question is, how can I avoid unfair means in exams? Thank you, Sir. Thank you, Rupesh. Honorable Prime Minister Sir, from the heritage city of Jagannathpuri, the spiritual capital of Odisha, famed for its magnificent corn-shaped layout, rathyaatra and seren beaches, Tanmay Biswal seeks your guidance on a similar issue. Tanmay, please ask your question. Honorable Prime Minister Sir, Namaskar. My name is Tanmay Biswal. I am a student of Javanavadai Vidyalay, Konark, Puri Odisha. My question to you, Sir, is, how to eliminate cheating or copying activities of the students during examination? Kindly guide me on this. Thank you, Sir. Tanmay, Maanini Pradhan Mantri Ji, Rupesh and Tanmay, My question is, how can I do this? My question is, how can I do this? करते हैं कि मैं इतनी मेहनत करता हूं और यह चोरी करकर करके कापी करकर नकल करके अपना गाडी चला लेता है पहले भी शायद चूरी तो करते होंगे लोग, नकल तो करते होंगे लेकिन छुप छुप करके करते होंगे अब तो बड़े गर्व से कहते हैं कि आज सूपरवाजर को बुद्ध बना दिया यह जो मुल्यों में बड़लावाया है तो बहुत खतरनाक है और इसलिए समाज यह सच यह हम सब को सोच रहा होगा दूसरा अनुभवाया है कि कुछ कुल या कुछ ऐसे टीचर्स जो टूशन क्रासिस चलाते हैं उनको भी लगता है कि मेरा स्टूडन्ट अच्छे तरह से निकल जाए क्योंकि मैंने उसके माबाप से पैसे लिये हैं कोचिंग करता था तो वह यह उसको गाइड करते हैं मदद करते हैं करते हैं ना ऐसे टीचर होते हैं ना नहीं होते हैं तो बोलिए ना और उसके कारण भी दूसरा मैंने देखा है कुछ स्टूडेंट पढ़ने में तो टाइम निर्गात है लेकिन नकल करने के तरीके ढूंडने में बिढ़े क्रियेटिव होते हैं उसमें घंटे लगा देंगे, वो कापली बनाएंगे तो उसनी छोटे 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 अक्षर होगी बनाएंगे, कभी कभी तो मुझे लगता है कि इसके बजाए उन नकल के तरीकी, नकल की टकनीक उसमें जितना दिमाग खापाता है, और बड़े क्रियेटिव होते हैं ये च क्रियेटिविटी को, टालेंट को सीखने में लगा देता, तो शायद अच्छा कर पा था, किसे न उसको गाइड करना चाहिए था, किसे न उसको समझाना चाहिए था, दूसरा ये बात समझ के चले, अब जिन्दगी बहुत बदल चुकी है, जगत बदल चुका है, और इसल लिए, ये बहुत आवशक है, कि एक एक एक्जाम से निकले मतलब जिन्दगी निकल गई, ये संभव नहीं है, जी, आज आपको डगर डगर हर जगा पे को इनको एक्जाम देनी पड़ती है, कितनी जगा पे नकल करोगे, जी, और इसलिए जो नकल करने वाला है, वो शायद एकाद दो एक्जाम को तो निकल जाएगा, लिकिन जिन्दगी कभी पार नहीं कर पाएगा, नकल से जिन्दगी नहीं बन सकती है, हो सकता है, एक्जाम में मार्श इधर उधर करके ले आए, लेकिन कहीं कहीं तो questionable होगा ही, और इसलिए ये बातामन हम को बनाना होगा, कि एकाद एक्जाम में तुमने नकल की, हो गया तुम निकल गये, लेकिन आगे चल करके, शायद तुम जिन्दगी में फसे रहोगे, दूसरा जो विद्यार्थी कड़ी मेहनत करते हैं, उनसे में मैं कहूंगा, कि आपकी मेहनत आपकी जिन्दगी में रंग लाएगी, हो सकता है कोई ऐसा ही फाल्तू, दो-चार मार्श आपसे उपर ले जाएगा, लेकिन वो कभी भी आपकी जिन्दगी की रुकावट नहीं बन पाएगा, आपके भीतर की जो ताकत है, आपके भीतर की जो ताकत है, वही ताकत आपको आगे ले जाएगी, कृपा करके, उसको तो फाइदा हो गया, चलो मैं भी उस रास्ते पर चल पड़ूँ, ऐसा कभी मत करना, कभी मल करना दोस्तों, एग्जा में तो आती हैं, जाती हैं, हमें जिन्दगी जीनी है, जी भर के जीनी है, जित्ते जित्ते जिन्दगी जीनी है, और इसलिए हमें शौटकट की तर्ब नहीं जाना चाहिए, और आपके जनता है, रेल्वे स्टेशन पर आपने देखा होग हर रिल्वेस्टेशन पे पट्री जहां होती है वाब ब्रीज होता है तुम लोग ब्रीज पे जाना पसंद नहीं करते हैं पट्री कुद करके जाते हैं कोई कारण नहीं ऐसे ही बस मज़ा आता है तुम्हां लिखा है शॉटकर बिल कट्यू शॉट इसलिए कोई अगर शॉटकर से कुछ कर लेता होगा आप उसके टेंशन को पालिये मत आप अपने आपको उसे मुक्त रखिए आप अपने पर फोकस कीजिए आपको अच्छा परणाम मिलेगा धन्यवाद धन्यवाद माने नियव प्रणान मंत्री जी आपके वचन सीधे हमारे रिदय में उतर गए हैं आपका धन्यवाद Honorable Prime Minister Sir, from Palakar, the land of pedophils, where the gentle breeze carries the aroma of harvested crops and the sound of traditional Kerala music. Sujal K. seeks your guidance. Sujal, please ask your question. Namaskar, आदर निया प्रदान मंत्री महोदे, मेरा नाम तेज़ सुझे है, मैं नौभी कक्षा में केंद्रे विद्याले कंजी कोड एरनाकुलम संभाक अचात्र हुँ. मेरा प्रशन यह है, हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क में से कौन सा वर्क जरूरी है? क्या अच्छी परिणामों के लिए दोनों जरूरी है? कृपया अपना मार्ग दर्शन दीजिए. तन्यवाद स्वीमा. Thank you Sujal, Honorable Prime Minister Sir. क्या सवाल सांगुका है? क्या पूछ रहे थे? Sir, hard work के बार, hard work, hard work और smart work. Hard work और smart work. Thank you. अच्छा अपने बच्पन में एक कथा पड़ी होगी, सबने जुरूर पड़ी होगी. और इससे आप अंदार लगा सकते हैं, कि smart work क्या होता है, hard work क्या होता है. हम बच्पन में थे, तो एक कथा सुना पड़ाते थे, कि एक गड़े में पानी था, पानी जड़ा गहरा था, और एक कववा पानी पीना चाहता था, लेकिन अंदर वो बहुच नहीं पाता था, तो उस कववे ने छोटे-छोटे कंकर उठा करके उस गड़े में डाले, और दिरे-धिरे पानी उपर आया, और फिर उसने आराम से पानी पिया, सुना है लेक था, अब इसको आप क्या कहेंगे, हाड़ वर कहेंगे, कि स्मार्ड वर कहेंगे, और देखिए, ये जब कथा लिखी गई रहे, तब स्ट्रॉ नहीं था, वरना एक कववा, बाजार पे जाके स्ट्रॉ लेके आता, कुछ लोग होते हैं, जो हाड़ वर्क ही करते रहते हैं, कुछ लोग होते हैं, जिनके जिवेन में हाड़ वर्क का नामों नुशान नहीं होता हैं, कुछ लोग होते हैं, जो हाड़ ली स्मार्ड वर्क करते हैं, और कुछ लोग होते हैं, जो स्मार्ड ली हाड़ वर्क करते हैं, और इसलिए कोवा भी हमें सिखा रहा है कि स्मार्टली हाड़ वर्क कैसे करना और इसलिए हमें हर काम को पहले काम को बारी कैसी समझी है कुछ लोग होगे आपने देखा होगा कि चीजों को समझने के बजाए सीधा ही अपनी बुद्धी अपनाना शुरू कर देते हैं देर सारी महनत करें पढ़ना मिलता ही नहीं है मुझे आध है मैं बहुत पहले ट्राइबल बेल्ट में काम करता था तो मुझे काफी इंटियर में जाना था तो किसी ने हमें कुछ जमाने की जो पुरानी जीप होती थी उसने विवस्था की आप उसको लेके जाईए अब सुबह हम कोई साड़े पाच बें निकले माले थे लेकिन हमारी जीप चली नहीं रही थी हम अब धेर सारी कोशिश से कि धक्के मारे यह क्या दुनिया भर का हार्ड वर्क किया हमारी जीप नहीं चली कि का साथ-साथ बज गए यह एक मेकननी पुलाया हूओ कि अब मेकनेक ने है मुश्ट्ल से दो मिनिट लगाया होगा है और दो मिनिट में उस ने से कर दिया थी किरू के चाहतर कह मूले साथ शाल की अनूभउं का दो सो अब हम हाड़वर कर रहे जिब नहीं चल रहे थी उसने स्मार्टली थोड़े से बोल्टाइट करने थे हाड़ी उसको दो मिरिट लगा हो गई गड़ी चल गई कहने का ताथ पर ये हैं कि हर चीज बड़ी महनद मजदूरी से करेंगे तो होगा ऐसा आप देखा होगा पहलवान जो होते हैं नहीं जो खेल कुट की दुनिया के लोग होते हैं उसको कौन सा खेल से वो जुड़ा हुआ है उस खेल में उसको किस मसल्स की जरूरत होती है जो ट्रेनर होता है उसको मानूम है अब जैसे विकेट की पर होगा तो विकेट की पर को ऐसे ही जुक करके गंतों तक खड़े रहना होता है अब हमें क्लास में कुछ गलत किया और टीचर कान पकड़के नीचे बिठा देते हैं ऐसे हाथ पैर में अंदर डालके तो कितना दर्द होता है होता एक नहीं होता है एक तो साइकोलोजिकल भी होता है फिजिकल भी होता है कि पैर ऐसे करके कान पकड़क बैठना होता है ताकि दीर दीर उसके वो मसल मजबूत हो जाएं ताकि वो विकेट की उपर के नाथ अच्छा काम करें बॉलर होता है तो उसको उस विधा की जरूत नहीं है उसको दूसरी विधा की जरूत है तो उसको वो करवाते हैं और इसलिए हमें भी जिस चीज पे जरूरत है वहीं फो लगेगी हाथ पर उचे करते रहो दोड़ते रहो टिकना करो फलाना करो जनरल हेल्थ के लिए फिटनेस के लिए ठीक है लेकिन अगर मुझे एच्व करना है तो उन स्पैसिपिक एरियास को मुझे एड्रेस करना होगा और यह जिसको समझ होती है वो परिणाम भी देता है प्रकार के मसद्स को मजबूत कर ना होता है हाडवर तो वो भी करते हैं लेकिन वो स्मार्टली हाडवर करते हैं और स्मार्टली हाडवर करते हैं तब जाकर करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू ओनरेबल प्राइम मिनिस्टर सर्व और इंसाइफुल गाइदेंस on choosing consistent hard work in our lives. Mananiya Pradhan Mantri Ji, Guru Dronacharya के नाम से विख्याद Cyber City, Haryana के प्रसिद्ध और द्योगिक नगर Guru Gram की छात्रा, Jowita Patra, सबागार में उपस्तित है और आप से प्रशन पूछना चाहती है. Jowita, कृप्या आपना प्रशन पूछे. Namaskar, Honorable Prime Minister Sir. My name is Jowita Patra and I am a student of Class 10th of Jawahar Navode Vityale, Guru Gram, Haryana. It's my privilege and great honor to participate in the Pariksha Pe Chorja 2023. Honorable Prime Minister Sir, my question to you is, being an average student, how can I focus on my studies? Kindly guide me on this issue. Thank you Sir. धन्यवाद जोविता, माननिय प्रधान मंत्री जी, जोविता पात्रा, एक average student, आप से examic कैसे बहतर करे, इसके बारे में आप से मार्क दर्शन चाहते है, कृप्या उनका मार्क दर्शन करे, माननिय प्रधान मंत्री जी. सबसे पहले तो मैं आपको बधाई देता हूँ, कि आपको पता है का आप average है, वरना जादा तर लोग ऐसे होते हैं, जो बीलो एवरेज होते हैं, और अपने आपको बड़ा तिश्मारगा मानते हैं, सब बंदर के व्यापारी मानते हैं, तो मैं सबसे पहले आपको और आपके माता-पिता जुगी भी बधाई देता हूँ, एक बार आपने इस सत्य को स्विकार कर लिया, कि हाँ अभी मेरी एक शेप प्षमता है, मेरी अस्तिती है, मुझे अभी इसके अनुकुल चीजों को ढूढ़ रहा होगा, मुझे बहुत बड़े तिश्मारगा बनने के ज़रूत नहीं है, हम अपने सामर्थ को जिस दिन जानते हैं न, तो हम सबसे बड़े सामर्थवान बन जाते हैं। जो लोग खुद के सामर्थ को नहीं जानते हैं, उनको सामर्थवान बनने में बहुत सारी रुकावटे आती हैं। इसलिए इस थित्य को जानना, यह अपने आप में इश्वर ने आपको शक्ती दी है, आपके टीचर्स ने शक्ति दी हैं आपके परिवार ने शक्ति दी हैं और मैं तो चाहूंगा हर माबाप से आप बच्चों का सही मुल्यांकन कीजिए उनको उनके अंदर हीन भावना पैदा होने मत दीजिए लेकिन सही मुल्यांकन कीजिए कभी कभी आप लोग उसको कोई बहुत बड़ी महंगी चीज लानी है तो आप आराम से उसको करें ले निवे अपने घर की अतनी ताकत नहीं है यह चीज हम नहीं ला पाएंगे ऐसा करो दो साल इंतजार करो उसमें कुछ बुरा नहीं है अगर आप घर की स्थिती के सबन में बच्चे से अनालिसिस करते हैं तो इसमें कुछ बुरा नहीं है और इसलिए हम एक सामान्य स्थर के व्यक्ति हैं और जादातर लोग सामान्य स्थर के ही होते हैं जी एक्स्ट्रा ओडिनरी बहुत कम लोग होते जी लेकिन सामान्य लोग असामान्य काम करते हैं और जब सामान्य व्यक्ति असामान्य काम करते हैं तब वो कहीं उंचाई पर चले जाते हैं एवरेज के मांदन को तोड़ करके निकल जाते हैं और इसलिए हमें कभी भी यह सोच नहीं दुनिया में आप देखिए जावादर जो लोग सफल हुए है वो क्या है जिए वो किसी जमाने में एवरेज लोग थे जिए असामान ने काम करके आए है बहुत बड़ा प्रणाम लेके आए है अब आपने देखा होगा इन दिनों दुनिया में पूरे विश्व की आर्थिक सितियों की चर्चा हो रही है कौन देश कितना आगे गया किसकी आर्थिक सिति कैसी है और कोरोना के बाद तो ये बड़ा मांदबंद बन गया है और ऐसा तो नहीं है कि दुनिया के पास अर्थव्यत्ताओं की कमी है बड़े बड़े नॉबल प्राइज बिनर है जो गाइड कर सकते हैं कि ऐसा करने से आर्थिक सिति ऐसी बनेगी ऐसा करने से ऐसी आर्थिक सिति कोई कमी नहीं है ज्यान का प्रवाब बातने वाले तो हर गली मोहने में आजकर अवेलेबल हैं और कुछ विद्वान भी अवेलेबल है जिन्नों ने बहुत कुछ किया है लेकिन हमने देखा है कि भारत आज दुनिया में आर्थिक जो तुलनात्मक हो रहा है भारत को एक आशा की किरन के रुप में देखा जा रहा है आपने दो तिन साल पहले देखा होगा हमारी सरकार के विशे में यही लिखा जाता था कि इनք के पास कोई अकॉनित नहीं है सब एवरेज लोग है प्राहीमिस्टर कुभी एकॉनित का कोई ग्यान नहीं है ऐसा ही लिखा जाता था अब पढ़तेह ऑग नहीं टरतेह्टेह कहा जाता था वो देश आज दुनिया में चबक रहा है दोस्तों और इसलिए हम इस प्रेशर में न रहे दोस्तों कि आप एक्स्ट्राउडिनरी नहीं है और दूसरी बात आप एवरेज भी होंगे आपके भीतर कुछने कुछने कुछत एक्स्ट्राउडरिनरी हो गाई उसको पहचाने है उसको खात्पानी डालना है आप बहुत में आके निकरत जाएंगे ये मेरा भी स्वाफ है। धन्यवाद। ये मेरा नाम मनत बाजवा है। अपनी राय रखने वालों की भौतायत है। आपके बारे में नकरात्मक राय रखने वाले लोग भी है। क्या वह आपको प्रभावित करते हैं? यदी हां करते हैं, तो आप आत्मसंदेह की भा話ना से कैसे उभरते हैं? मैं इसमें आपसे मार्ग दर्शन चाहती हूँ. धन्यवाज श्रीमान. Thank you, Mannat. Honorable Prime Minister, Sir. Aastami Sen resides in South Sikkim, an area famous for its tea gardens, breathtaking beauty and tranquil, undisturbed, snow-clad Himalayas. She also requests your directions on identical matter that needs to be addressed. Aastami, please ask your question. माननिय प्रधार मंत्री जी, नमस्कार, मेरा नाम Aastami Senhen, मैं कक्षा एगार्वी की छात्रा, DAB Public School, प्रंगित नगर, दक्षिन सिक्किन से हूँ. मेरा प्रश्न आपसे ये है कि, जब विपक्ष और मीडिया आपकी आलुचना करते हैं, तो आप कैसे हिनका सामना करते हैं, जबकि मैं अपने अभिभाबों को की शिकायतों एवं निराशा जनक बातों का सामना नहीं कर पाते हूँ. क्रिपिया मेरा मार्ग दर्शन कीजिए, धन्यवाद स्रीम. ठैंक यू अस्तमी, मानेनिय प्रधान मंत्री जी, राश्ट्र पिता महात्मा गांधी, सरदार पटेल और स्वामी दयानन्द सरस्वती जैसे महापुरुशों की जन्व भूमी, गुजुरात की कुमकुम प्रताब भाई सोलंकी, आभासी माध्यम से जुड रही हैं, और इसी तरह की दुविदा में हैं, कुमकुम आपसे मार्ग दर्शन चाहती है, कुमकुम कृपिया अपना प्रश्न पूछिए, मानन ये प्रदान मंत्री महाँ रही, मेरा नाम सोलंकी कुमकुम है, मैं कुक्षा बार्वी, श्री हडालाबाल हाई स्कूल, जिल्ला एहम्दाबाद, गुजरत की छात्रा हूँ, मेरा प्रश्न है है कि आप इतने बड़े प्रजाद आंतरी बिश के प्रदान मंत्री है, ज Aakash Darira lives in the Silicon Valley of India, Bangalore, known for being a perfect gateway to a plethora of activities, both traditional and modern. Through his question, he seeks to advise on a somewhat similar matter that has been concerning him for a while. Aakash, please ask you a question. नमस्ते मोदी जी, मैं Aakash Darira, बारवी कक्षा, Whitefield Global School, Bangalore से. मेरा आपसे यह प्रश्न है कि मेरी नानी जी, Kavita A. Makija, मुझे हमेशा सला देती है आपसे सीखने के लिए, कि आप कैसे विपक्ष के लगाई हुए हर आरोप, हर आलोचना को टॉनिक और अवसर के रूप में देखते हैं. आप ऐसे कैसे करते हैं, मोदी जी, कृप्या हम युवाओं को भी प्रेर ना दे, ताकि हम जीवन के हर परिक्षा में सफल हो. धन्यवाद. थैंक यू आकाश, माननिय प्रधान मंत्री जी, आपका जीवन करोडो युवाओं का प्रेर रख रहा है, मननत, अस्टमी, कुमकुम और आकाश, जीवन में आने वाली चुनोतियों में कैसे सकारात्म के रहकर सफलता प्राप्त करे, इस विशह पर आपका अनुभाव जान आते हैं, कृपया मार्ग दर्शन करें, मानिय प्रधान मंत्री जी, आप लोग एक्जाम देते हैं, और घर आकर के जब परिवार के साथ या दोस्तों के साथ बैढते हैं, कभी टीचर से निकट नाता है, उन से बैढते हैं, और कोई सवाल का जवाब ठीक नहीं आया, तो आपका पहला रिएक्षन होता है, यह आउट ओफ सिलेबस था, यह होता है रहे, यह भी आउट ओफ सिलेबस है, लेकिन मैं अंदाज कर सकता हूँ कि आप क्या कहना चाहते हैं, अगर आपने मुझे न जूड़ा होता, तो शायद आप अपनी बात को और धंग से कहना चाहते होंगे, लेकिन शायद आपको मालूम है, कि आपके परिवार वाले भी सुन रहे हैं, तो ऐसा खुल करके बोलने में खत्रा है, इसने बड़ी चतुरा ही थे, आपने बुझे अधर लपेट लिया है, देखिए जहां तक मेरा सवाल है, मेरा एक कन्विक्शन है, और मेरे लिए यह आर्टिकल अप फेट है, मैं सिध्धांत तह मानता हूँ, कि समरिद्ध लोकतंतर के लिए, आलोचना एक शुद्धी यगन है, आलोचना यह समरिद्ध लोकतंतर की पुर्वशर्थ है, और इसलिए आपने देखा होजगा टेक्लोलोजी में ओपन सोर्स टेक्लोलोजी होती है, बालू है ना, ओपन सोर्स होता है, उसमें सब लोग अपने अपनी चीज़े डालते हैं, और ओपन सोर्स टेक्लोलोजी के माध्यम से, यह अलाव किया जाता है, कि देखें भी हमने यह किया है, हम यहाँ जाकर कैटके हैं, हो सकता है कुछ कमिया होगी, तो लोग उसके अंदर अपने अपने टेक्लोलोजी को इंसर्ट करते हैं, और काफी लोगों के प्रयास्ते वो एक्तम से समरुद्विक स्वापपर बन जाता है, यह ओपन सोर्स आजकल बहुत ही ताकत पर एक इंस्ट्रुमेंट माना जाता है, उसी प्रकार से कुछ कंपनियां अपनी प्रोडक को मार्केट में रखती हैं, और चलेंज करती हैं कि उसमें जो कमिया है वो दिखाएगा, उसको हम इनाम देंगे, बाउंट सिस्टिम की व्यवस्ता खड़ी हुई है, इसका मतलब यह हुआ, कि हर कोई चाहता है कि कमियां जो हो, उससे मुक्ती का राष्टा कोई इंगीत करेता हो तो होगा ना, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, आलोचना करने वाला कौन है, उस पर सारा मामला सैट हो जाता है, जैसे माल दीजिए, आप यहां स्कूल के अंदर फैंसी ड्रेस कॉम्पुटिशन है, और आपने बड़े चाव से बढ़िया फैंसी ड्रेस पहन करके गई, और आपका प्रियद दोस्त है, एकड़म प्रियद दोस्त, जिसकी मात आपको हमेशा अच्छी लगती है, वो कहेगा यार, तुमने ऐसा क्या पहना, यह अच्छा नहीं लग रहा है, तो आपका एक रियक्षन होगा, और एक स्टूड़न है, जो आपको थोड़ा कम पसंद है, नेगेटिव वाइबरे सेंस हमेशा आते हैं, उसको देखते ही, आपको उसके बाते बिल्कुल पसंद नहीं है, वो कहेगा, देखो, यह क्या पहन के आया है, कैसे पहनते हैं, क्या, तो आपका एक दूसरा यह चलोगा, क्यों, जो अपना है, वो कहता है, तो आप उसको पोजिटिव लेते हैं, उसालों चला को, लेकिन जो आपको पसंद नहीं है, वो वो ही कह रहा है, लेकिन आपको गुसात है, तू कौन होता है, मेरी मर्जी, ऐसा ही होता है न, उसी प्रकार से, आप आलोचना करने वाले, आदतन करते रहते हैं, तो उनको एक बक्से में डाल दीजिए, दिमाग खपाई यह मर ज्यादा, क्योंकि उनका कुछ और है, अब घर में आलोचना होती है क्या, मैं समझता हूं कुछ गल्ती हो रही है, घर में आलोचना नहीं होती है, यह दुरभाग्य का विशा है, आलोचना करने के लिए माबाप को भी बहुत अध्यान करना पड़ता है, आपको अबजर करना पड़ता है, आपके ट दोस्तों की आदते जाननी पड़ती है आपकी दिंचरिया को समझ ना करना पड़ता है आपको फोलो करना पड़ता है आपका मोबैल फोन पर कितना टाइम जा रहा है स्क्रीन पर कितना टाइम जा रहा है सारा बहुत बारी किसे कुछ ने बोलते हुए माबाप अफजर करते है फिर कभी आप किस अच्छे मुड में होते हो देखते हैं और जब अच्छे मुड में होते हैं अकेले होते हैं तब प्यार से कहते हैं का रही आर देख बेटे तुछ इतनी ख्रूमता है इतना सामईरता है देख ते interviewing तरी सक्ति हहर क्यों जा रही है तो वो सही जगा पर वो रजिश्टर होता है वो आलोचना काम आज़ाए कि आजकल माबापको टाइम नहीं है वो आलोचना नहीं करते हैं और जो गुस्सा आपको आता है न वो टोका टोकी काता है कुछ भी करो खाने पर बैठे हैं कुछ भी कहेंगे यह खाया तो भी कहेंगे नहीं खाया तो भी कहेंगे यहीं होता है न देखिए अब आपके माता पिताजी आपको पकड़े के घर जाके क्या आज़ा तोका टोकी जो है वो अलोचना नहीं है अब माबाप से मैं आगरह करूंगा कि किर्पा करके आप अपने बच्चों की भलाई के लिए यह तोका टोकी के चक्कर से बाहर निकलिए उससे आप बच्चों की जिन्दगी को मोल नहीं कर सकते हैं उपर से इतना मन से कुछ उप दिन अच्छे मूड में है कुछ अच्छा करने के मुडवे हैं और आपने सुभे कुछ कह दिया देख दूठ ठंडा हो गया तो दूठ पीता नहीं है शुरू कर दिया तो तो ऐसा ही है फलाना जेख कैसा करता है तुरंट सुभे अपनी मां कहती है से दूठ प्र लेता है फिर उसका दिमाख फटलता है वो द प्रशी तैयरी करके आते हैं कि पार्लामेंट में अपनी स्पीच देने के लिए लेकिन स्वभाव से जो सामने विपक्ष के लोग होते हैं न वो आपकी साइकोलोजी जानते हैं तो कुछ में ऐसे ही कोई कि टिपनी कर देते बैटे-बैटे और उसको मालूम है कि टिपनी ऐसी है कि वो रियक करेगा ही करेगा तो हमारा MP होता है उसको लगता है अब इंपोर्टन यसकी टिपनी है इसलिए जो तैयारी करके आया है वो छूड़ जाती है और वो उसी की टिपनी को जबाब देता रहता है और अपना पूरी बर्मादी कर देता है और अगर टिपनी है है हसी मजांग में बॉल खेल दिया खेल दिया छुटी कर दी दूसरी सेकंड पर अपने विशे पर चला जाता है तो उसको फोकस एक्टिविटी का परणाम मिलता है और इसलिए हमें अपना फोकस सोड़ना नहीं चाहिए दूसरी बात है देखे आलोचना करने के लिए बहुत महनत करनी पड़ती है बहुत अध्यान करना पड़ता है उसका एनालिजिस करना पड़ता है comparison करनी पड़ भी है बुद्काल देखना पड़ता है वर्तमान देखना पड़ता है भविष्ट देखना पड़ता है बड़ी मेहनत करनी पड़ती है तब जाके आलोचना संभव होती है और इसलिए आजकल shortcut का जमाना है जादातर लोग आरोप करते है आरोप और आलोचना के बीच में बहुत बड़ी खाई है हम आरोपों को आलोचना न समझे आरोप आलोचना तो एक प्रकार से वो nutrient है जो हमें समर्द करता है आरोप वो चीज़े है जिसको हमने आरोप लगाने वालों को गंवीर्ता से लेने की जरूरत नहीं है समय बरबात की जरूरत नहीं है लेकिन आलोचना को कभी light नहीं लेना चाहिए आलोचना को हमेशा मुल्यवान समझना चाहिए वो हमारी जिंदगी को बनाने कलिए बहुत काम आती है और अगर हम इमानदार है हमने प्रामानिक सत्य निश्टा से काम किया है, समाज के लिए काम किया है, निश्चित मक्सद के लिए काम किया है, तो हारोपों की बिलकुल परवा मत किजिए दोस्तों, मैं समझता हूँ आपकी एक बहुत बड़ी ताकत बन जाएगी, बहुत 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 आपकी सकारात्मक उर्जा ने करोडों देश्वासियों को नया मार्ग दिखाया आपका धन्यवाद माननिय प्रधान मंत्री जी तालों के शहर बोपाल के दिपेश अहिरवार आभासी माध्यम से हमसे जुरे हुए है एवं मान्य वर्धान मंत्री जी से प्रशन पूछना चाहते हैं दिपेश क्रिप्यापना प्रशन पूछे मान्य प्रधान मंत्री जी नमशकार मेरा नाम दिपेश हैवार है मैं शास्त के उच्चतर मार्मिक विद्भाला एंड़ात पुर्वजब मुपाल का कच्छा दज्वी का चात्र मुद्ध आजकर बच्चों में कालपनी खेल और इस्ट्रग्राम की लगत एक सामान्य सी बात हो गई है ऐसे समय में यहां अपनी पढ़ाई पर कैसे ध्यान के इंद्रित करें मान्य सर मेरा आपसे यह प्रिश्न है कि हम बिना ध्यान भटकाई अपनी पढ़ाई पर कैसे ध्यान के इंद्रित करें मैं इस सम्मद में आपसे मार्गर्शन चाता हूँ धन्यवाद धन्यवाद दिपेश माननिय प्रधान मंतरी जी अधिताब गुपता का प्रश्न इंडिया टीवी द्वारा चुना गया है अधिताब हमसे आभासी माध्यम से जुड़े रहे हैं अधिताब अपना प्रश्न पूछिए मेरा नाम अधिताब गुपता है मैं 10th क्लास में पढ़ता हूँ जैसे कि टिकनोलोजी बढ़ती जा रही है वैसे भी हमारी डिस्ट्राक्शन जो है वह और ज़रा बढ़ती जा रही है हमारा फोकस पढ़ाई पे कम होता है और सोशल मीडिया पे जाद होता है तो मेरा आपसे यह सवाल है कि हम पढ़ाई पे कैसे लिख फोकस करे और सोशल मीडिया पे कम करे क्योंकि आपके ताइम पे इत्ती जादर डिस्ट्राक्शन नहीं होती थी जितने अभी हमारे टाइम पे धन्यवाद अधिताप, Honorable Prime Minister Sir, the next question comes from Kamakshi Rai on a subject that is central to many students. Her question has been selected by Republic TV. Kamakshi, please ask your question. Greetings Prime Minister and everyone. I am Kamakshi Rai, studying in class 10th from Delhi. My question to you is, what are the different ways that can be adopted by a student to not easily get distracted during their exam times? Thank you. धन्यवाद का माक्षी, मानेनिय प्रधान मंत्री जी, इस प्रश्न का जुनाव ZTV द्वारा किया गया है. मनन मित्तल, हमसे आभासी माध्यम से जुड़े हैं. मनन, कृपे आपना प्रश्न पूछिए. नमस्ते प्रधान मंत्री जी, मैं मनन मित्तल, DPS Bangalore South से बोल रहा हूँ. मुझे आपसे एक प्रश्न है. ओनलाइन पढ़ाई करते वक्त, बहुत सारे distractions होते हैं, जैसे कि ओनलाइन गेमिंग वगेरा वगेरा, हम इससे कैसे बचें हैं? ये श्टूडल था है क्या? ये खेंगेर कोटे रहते होगेरा. धन्यवाद मनन, माननिय प्रधान मंत्री जी, दिपेश, अदिताव, कमाक्षी, एवं मनन, परिक्षा में आने व्याले व्यवधान पर और इसससे कैसे बाहर निकलें? इस विशय पर आपसे मार्क दर्शन चाहते हैं कृप्या मार्क दर्शन करें माने निये प्रधान मंत्री जी सबसे पहले तो निर्णे ये करना है कि आप स्मार्ट है कि गैजेट स्मार्ट है कभी-कभी तो लगता है कि आप अपने से भी जादा गैजेट को जादा स्मार्ट मान लेते हैं और गल्ती वहीशे शुरू हो जाती है आप विश्वास करिए परमात्मा ने आपको बहुत शक्ति दी है आप स्मार्ट है गैजेट आपसे स्मार्ट नहीं हो सकता है आपकी जितनी स्मार्टनेस ज्यादा होगी उतना गैजेट का सही उप्योग आप कर पाएंगे वो एक इंस्टुमेंट है जो आपकी गती में नई तेजी लाता है यह अगर हमारी सोच बनी रही तो मैं समझता हूँ कि शायद शायद आप उससे छुटकारा पाएंगे दूसरा कि देश के लिए बहुत बड़ी चिंता का विशा है जी मुझे कोई बता रहा था कि भारत में एवरेज छे गंते लोग स्क्रीन पे लगाते हैं छे गंते अब जो इसका बिजनेस करते हैं उनके लिए तो खुशी की बात है जब मोबाइल फॉन पर टॉक टाइम होता था तो टॉक टाइम में कहते हैं कि उस समय एवरेज 20 मिनिट जाती थी लेकिन जब से स्क्रीन और उसमें से रील क्या होता है एक बार शुरू करने के बाद निकलते हैं कि उसमें से बाहर क्या होता है नहीं बोलेंगे अच्छा आप लोग कोई रील देखते नहीं है नहीं देखते हैं ना तो फिर शर्माते क्यों हो बताओ ना निकलते हैं कि बार अंदर से देखिए हमारी क्रियेटिव उमर और हमारी क्रियेटिविटी का सामर्थ अगर एवरेज हिंदुस्तान में छे गंटे स्क्रीन पर जाएं तो यह बहुत चिंता का विश्य है एक प्रकार से गैजेट हमें गुलाम बना देता है हम उसके गुलाम बनकर के जी नहीं सकते हैं पर मात्मा ने हमें एक स्वतंत्र अस्तित्व दिया है स्वतंत्र व्यक्तित्व दिया है और इसलिए हमें सचेत रहना चाहिए कि कहीं मैं इसका गुलाम तो नहीं हूँ आपने देखा होगा आप कभी भी देखे होगे मेरे हाथ में कभी कोई मुबाइल फोन शायदा प्रेयरली कभी देखा होगा अधियरली मैंने क्यों अपने आपको समाल के रखा हुआ है जबकि मैं एक्टिव बहुत हूं उसके लिए समय मैंने तैक किया हुआ है उस समय के बहार में ज्यादा नहीं करता हूं और इसलिए लोग तो मैंने देखा है अच्छी मीटिंग चल रहे हैं यह बहुत अच्छी और थोड़ा सा वैब्रेशन आया तो ऐसे निकाल के देखता है मैं समयता हूं कि हमने खुदिने कोशिश करनी चाहिए कि हम इन गैजेट्स के गुलाम नहीं बनेंगे मैं एक स्वतंत्र वेट्टीक रहूं मेरा स्वतंत्र अस्पीक रहे और उसमें से जो मेरे काम की चीज़ है उस तक ही मैं सिमित रहूंगा मैं टेक्लोलोजी का उपयोग करूँगा मैं टेक्लोलोजी चे भागूँगा नहीं लेकिन मैं उसकी उपयोगीता और आवश्यत्ता अपने मुताबिक करूँगा अब मा लीजिये आपने ओनलाइन धोसा बनाने की बढ़िया रेसिपी पढ़ ली गंटा लगा दिया कौन-कौन से इंग्रेडियन्स होते हैं वो भी कर लिया पेड बर जाएगा क्या बर जाएगा क्या नहीं बरेगा न उसके लिए तो डोसा बना के खाना पड़ेगा न और इसलिए आपके into yeah जो परघस्ता है वो आपको को पुर्णता नहीं देता है कि आपके भी तर का सामर्थ आप अपने देखा होगा पहले की जमाने में बच्चे बड़े आराम से पहड़ा कर देते थे, पहड़ा बोलते हैं, है, और बड़े आराम से बोलते, ऐब मैंने देखा है, जो भारत के बच्चे विदेश जाते थे न, तो विदेश की लोगों को बड़ा अश्रे होता था,rich कि ये कैसे इतना पहड़ा बोल देता है, अब उसको क क्यों उसको बाड़ गया है हो गया याने हम अपनी क्षमता खो रहे हैं हमें अपनी क्षमता खोए बिना क्षमता को आगे बढ़ाना यह हमें कॉंसियसली प्रयास करना पड़ेगा अदर्वाइज धीरे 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 करके वो विधा खतम हो जाएगी हमारी कोशिश होनी चाहि मुझे ही आता है कि नहीं आता है वरना तो आजकल तो अटिफिशन इंटर्जिंस के इतने प्रेट्फरम आए है कि आपको कुछ करने के जरूत नहीं है उस प्रेट्फरम पर जाकर के चैट पर चले जाएंगी तो आपको दुनिया भर की चीज़े बतागर कर दे देता है वो अब तो गूगल से भी एक स्ट्रेप आगे चला गया है अगर आप उसमें फस गए तो आपकी क्रिएटिविटी खतम हो जाएगी और इसलिए मेरा तो आगर रहेगा कि आप दूसरा हमारी हाँ आरोग्य का जो सास्त्र है पुरातन भारत में आरोग्य का उसमें उपवास की परंपरा होती है कि कुछ जरा ऐसा लगता है तो ऐसा करो आप फास्टिंग करो कुछ हमारे देश में कुछ रिलीजियस रिज्यूल्स में भी होता है फास्टिंग करो अब वक्त बदल चुका है तो मैं आपको कहूंगा क्या आप हफ्ते में कुछ दिन या दिन में कुछ गंटे ये टेक्नोलोजी का फास्टिंग कर सकते हैं क्या कि उतने गंटे उस तर्फ जाएंगे ही नहीं आपनेे देखाऊ करका कई परिवार होते है गरवे बड़ा दस्वी बारवी बड़ा करते हैं देप और फिर टीवी पे वी कपड़ा लगारा देते हैं नो टीवी क्यों एक्जाम है दस वी के क्जाम है बारवी के एक्जाम है अगर हम इतने जागरु हों कि टी वी पर तो पर्दा लगा देते हैं लेकिन क्या हम स्वभाव से ताहि कर सकते हैं कि सब्ता हमें एक दिन मेरा तिजिटल कि नो डिजिटल डिवाइस मैं किसी को हाथ में लगाऊंगा उसमें से जो फायदा होता है उसको अबजर्व कीजिए धीरे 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 आपको उसका समय बढ़ाने का मन करेगा उसी प्रकार से हमने देखा है कि परिवार हमारे तो छोटे होते जा रहे हैं अब परिवार भी इस डिजिटल दुनिया में फस रहे हैं एक ही घर में मां बेटा बहन भाई पापा सब रह रहे हैं और एक ही कमरे में वह उसको वाट्सप कर रहा है मैं आपकी इक बात बताना हुआ है मा भी पापा को वाट्सप करेगी देखा होगा आपने घर में सब बैठे हैं साप में हर अपने मुबाइल में ख्वया हुआ है उधर देख रहा है इधर देख रहा है यहीं हो गया है ना मुझे बताइए परिवार कैसे चले का जी पहले तो बस में ट्रेंध में जाते थे जो लोग गपे मारते थे अब अगर कनेक्टिविटी मिल गई तो पहला काम यही जैसे दुनिया भर का काम उनीके पास है उनके बिना दुनिया रूख जाने वाली है यह जो बिमारिया है इस बिमारियों को हमें पहचानना होगा हम अगर इन बिमारियों को पहचानेंगे उन बिमारियों से मुक्त हो सकते हैं और इसलिए मिना आ bowls गर में भी कि एक एरिया जो है कि नो टेक्नालोजी जो मतलब वहां टेक्नालोजी को एंट्री नहीं मिलेगी वहां आना है घर के उस कौने में तो मोबैल वहां रखते आओ और वहां आराम से बैठेंगे बाते करेंगे कि नो टेक्नालोजी जो बरके अंदर भी एक कौना बना दीजिए जैसे देवगार होता है भगवान का मंदिरी का लग होता है कौने में वैसा ही बना दीजिए इस कौने माने चलोगा मोबैल बार क्या हो यहां ऐसे बैठों आप देखिए तीरे तीरे आपको जीवन जीने का आनन्द सुरू होगा आनन्द अगर सुरू होगा तो आप उसकी गुलामी बेसे बाहर आओगे बाद बाद देनवाद Thank you Honorable Prime Minister Sir for sharing such light-hearted mantra of digital fasting to tackle challenging situations in such an easy manner Maa Niniya Pradhan Mantriji, Himalaya Parvat Mala Mastit, Prakritik Saundarya Sabharpur, Union Territory, Jammu Se, Nida हमसे आभासी माध्यम से जोड रही हैं एवं आपसे प्रश्न पूछना चाहती हैं Nida अपना प्रश्न पूछे Honorable Prime Minister Sir, Namaskar I am Nida of Class 10th from Government Model High School School, Sujwan, Jammu Sir, my question is when we work hard but do not get the desired result then how can we put that stress in a positive direction Respected Sir, have you ever been through such a situation? Thank you धन्यवात Nida, मानिनिय प्रधान Mantriji, भगवान कृष्ने के उपदेश की भूमी, खेल जगत में ख्याती प्राप, नीरत चोप्रा जैसे विख्यात खिलाडियों के प्रदेश, हरियाना के पलवल से प्रशान्थ आपसे प्रश्न पूछना चाहते हैं प्रशान्थ कृपिया अपना प्रश्न पूछे प्रशान्थ मानिनिय प्रधान मंत्री जी, निदा और प्रशान्थ की तरह देश भर के कड़ोरो ज्छात्र आपसे परिक्षा परिनाम पर तनाव का प्रभाव इस विशे पर मार्गदर्शन चाहते हैं मानिनिय प्रधान मंत्री जी देखिए परिक्षा के जो परणाम आते हैं उसके बाद जो तनाव है उसका मूल कारण एक तो हम ले परिक्षा देकर के जब घर आए तो घर के लोगों के ऐसे पांट पढ़ाए कि मेरा तो शांदार पेपर गया है मेरा तो बिलकुल नब्बे तो पक्का है और बहुत अच्छा करके आया हूँ तो घर के लोगों का एक मन बन जाता है और हमको भी लगता है कि गाली खानी है तो महिने भर के बाद खाएंगे अभी तो बता दो उनको और उसका परिणाम लिया आता है कि वेकेशन का जो टाइम होता है परिवार ने मान लिया होता है तो तुम सच बोल रहे हो और तुम ने तुम अच्छा रिजल्ट लाया लाने ही वाले हो ऐसा माल देते हैं वो अपने दोस्तों को बताना शुरू करते थे नहीं इस बार तो बहुत अच्छा किया उस ते और बहुत मेहनत करता था अरे कभी खेलने नहीं चाता था कभी रिष्टेदार के शादिवे जैसा मेरा बड़ा और एक्जाम का रिजल्ट आने तक तो उन्होंने ऐसा महुल बना दिया होता है कि बास यह तो फॉस्ट सेकंड के पीछे रहेगा ही नहीं और जब रिजल्ट आता है चालिस पैटालिस मार्क फिर तुफान खड़ा हो जाता है और इसलिए पहली बात है कि हम सच्चाई से मुकामला करने की आदत छोड़नी नहीं चाहिए हम कितने दिन तक जूटके सहारे जी सकते हैं स्विकार करना चाहिए हाँ मैं आज गया लेकिन मैं एक्जाम ठीक से नहीं गई मेरी मैंने कोशिश की थी अच्छा नहीं हुआ अगर पहले से ही आप कह देंगे और माली जे पांच मार्क ज्यादा आ गए तो आपने देखा होगा घर में तनाम नहीं होगा वो कहेंगे अरे तू तो कहता तो बहुत खराब गया तुम तो अच्छे मार्क लेके आये हो स्टांडर्ड जो मांदन है ने वो सेट हो जाता है उसे अच्छा दिपता है इसलिए आपको दूसरा है तनाव का कारण आपके दिमाग में आपके दोस्त भरे रहते हैं वो ऐसा करता है तो मैं ऐसा करूगा वो ऐसा करता है तो मैं ऐसा करूगा क्लास में को बहुत ही होनार बच्चा होता है हम भी होनार होते हैं 19-20 का फरक होता है दिन रात हम उस competition के भाव में जीते हैं, तनाव का ये भी एक कारण होता है, हम अपने लिए जीए, अपने में जीए, अपनों से सीखते हुई जीए, शिखना सबसे चाहिए, लेकिन अपने भीतर के सामर्थ पर बल देना चाहिए, अगर ये हम करते हैं, तो तनाव से मुक्ति की संभावना बढ़ जाती है, दूसरा, जीवन के तरफ हमारी सोच क्या है, जिस दिन हम मानते हैं, कि ये एक्जाम गई मतलब जिन्दिकी गई, फिर तो तनाव शुरू होना ही होना है, जीवन किसी एक स्टेशन पर रुखता नहीं है जी, अगर एक स्टेशन छूट गया, तो दूसरी ट्रेन आएगी, दूसरे बड़े स्टेशन पर ले जाएगी, अब चिंता मत कीजिए, एक्जाम वो एंड अफ द लाइफ नहीं होता है जी, ठीक है हमारे अपनी कसोटी होनी चाहिए, हम अपने आपको कसते रहें, अपने आपको सचते रहें, ये हमारी कोशिस होनी चाहिए, लेकर हमें इस तनाव से मुक्ति का मन में संकल पकर लेना चाहिए, जो भी आएगा, मैं जिन्दगी को जीने का तरीका जानता हूँ, मैं इसे भी निपट लूँगा, और ये अगर आप निकट कर लेते हैं, तो फिर आराम से हो जाता है, और इसलिए मैं समझता हूँ कि इस प्रकार के पर माननिय प्रधानमंत्री जी, आपका अनुभाव सुनकर हमें नई जीत ना आई है, आपका धन्यवाद Honorable Prime Minister Sir, Our Akshara Siri lives in the Rangaurati district in Telangana. She is in quest of a significant subject and looks up to you for directions. Akshara, please put forth your question. Thank you, Akshara. Honorable Prime Minister Sir, इसी से मिलता जुलता प्रश्ट, रितिका गोड के, भारत की हृदे नगरी भोपाल से आई है, वे हमारे साथ सबागार में है, रितिका कृप्य अपना प्रश्ण पूछे. आदर्नी प्रधान मंत्री जी, नमस्कार. रितिका, माननी प्रधान मंत्री जी, कृप्या, अक्षरा और रितिका को बहुभाशी कौशल प्राप्त करने के लिए मार्ग दर्शन करें, जो की समय की आवशक्ता है. माननी प्रधान मंत्री जी. भारत विविद्यताओं से भरा हुआ देश है. हम गर्व के साथ कह सकते हैं, कि हमारे इस पास सेक्ड़ों भाशाएं हैं, हजारों बोलियां हैं, यह हमारा रिचनेस हैं, हमारी सम्रिद्धी हैं. हमें अपनी इस सम्रिद्धी पर गर्व होना चाहिए. कभी-कभी आपने देखा होगा, कोई विदेशी व्यक्ति हमें मिल जाएं, और उसको पता चलेगा अब इंडिया के हैं, तो आपने देखा होगा, कि थोड़ा सा भी वो भारत से परिचित होगा, तो आपको नमस्ते करेगा, नमस्ते बोलेगा, प्रोनाउंसेशन में थोड़ा इदर-उदर हो सकता है, लेकि बोलेगा, जैसा ही वो बोलेगा, आपके कान सच्चत हो जाते हैं, उसको पहले एक ड्राउंड में अपनापन वैसूस होने लगता है, अच्चा, एक विदेश व्यक्ति नमस्ते बोलता है, मतलब की कॉम्मिनिकेशन की कितनी बड़ी ताकत है, इसका ये उदरण है, इतने बड़े देश में आप रहते हैं, आपने कभी सोचा है, कि शौक के नाते, जैसे हम कभी सोचते हैं, मैं तबला सिखूं, कभी मैं सोचत करता है कि नहीं करता है, वो भी एक हमारी अतिरिक विधा डेवलप होती है कि नहीं होती है, अगर ये होता है, तो मन लगा करके, अपने अडोस-प्रोस के राज्यकी, एक आथ दो भाषा सिखने में कह जाता है, कोशिश करनी चाहिए, और सिर्भ हम भाषा सिखते हैं, हम वहां के अनुभवों का नीचोर जो होता है, एक एक भाषा की जब अभिवक्ति होना शुरू होती है, तो उसके पीछे हजारों साल की एक अभीरत अखन अभिचल एक धारा होती है, अनुभव की धारा होती है, उतार चड़ाव की धारा होती है, संकटों का सामना करते लिकली हुई धारा होती हैं और तब जाकर के एक भाशा अभिवक्ति का रूप लेती है हम एक भाशा को जब जानते हैं तब आपको उस हजारों साल पुरानी दुनिया में प्रवेश करने का द्वार खुल जाता है और इसलिए बिना बोज बनाए हमें भाशा सिकनी है मैं कभ बहुत दूख होता है हमारे देश में कहीं पर ऊच्छा स्मारक हो पत्थर का बना हुआ और कोई हमें कहे कि ये 2000 साल पुराना है तो हमें गर्व होता है कि नहीं होता है कितना बढ़िया चीज 2000 साल पहले थी होता है कि नहीं होता है किसी को भी गर्व होगा फिर ये विचार नहीं आता है कि किस कौने में है अब मुझे बताईए दुनिया की सबसे पुरातन भाषा दुनिया की सबसे पुरातन भाषा जिस देश के पास हो उस देश को गर्व होना चैक नहीं होना चाहिए सीना तान करके दुनिया को कहना चैक नहीं कहना चैक विश्व की सबसे पुरातन भाषा हमारे पास है कहना चैक नहीं कहना चैक आपको मालूम है हमारी तमिल भाषा ये दुनिया की सबसे पुरानी भाषा है पूरी दुनिया की इतनी बड़ी अमानत इस देश के पास है इतना बड़ा गवरोव देश के पास है लिए हम सिना तान करके दुनिया में कहते नहीं है मैं पिछली बार जब यूनियों में मेरा भाषान था तो मैंने जान बुछ कर कुछ तमिल बाते बताई है क्योंकि मैं दुनिया को बताना चाहता था मुझे गर्ब है कि तमिल भाषा दुनिया के स्रिष्ट वासा दुनिया के सबसे पुरानी भाष कि मेरे देश की है कि हमें गर्व करना चाहिए अब देखें बड़े आराम से उत्तर भरत का व्यक्ति कि दोसा खाता है कि नहीं खाता है खाता है कि नहीं खाता है संभार भी बड़े मेज़े से खाता है कि नहीं खाता है तब तो उसको उत्तर दक्षिन कुछ नजर नहीं आता है दक्षिन में जाई आप तो वहाँ परोड़ा सब्जी भी मिल जाती है पूरी सब्जी भी मिल जाती है और बड़े चाव से लोग खाते हैं गर्व करते हैं कोई कोई तनाव नहीं होता है कोई रुकावट नहीं होती है जितनी सहस्ता से बाकी जिन्दगी आती है उतनी ही सहस्ता से और मैं तो चाहूंगा हर किसी ने कोशिश करनी चाहिए कि अपनी माप्तुरू भाषा के उपरां भारत की कोई न कोई भाषा उस्तों सेंटेंसिस आने चाहिए आप देखिए कि आपको आनन्द आएगा जब ऐसे व्यक्ति को मिरोगे और दो वाक्य भी अगर आप उसकी भाषा में बोड़ोगे एकदम अपनापन हो जाएगा और इसलिए भाषा को बोज के रुप में नहीं अब मुझे आद हमें जब बहुत साल पहली के बार सामाजी काम में लगा था तो मैंने एक बच्ची को और मैंने देखा है कि बच्चों में भाषा को कैश करने की बड़ी गजब की ताकत होती है अड़प कर देते बहुत तेजी से तो मैं कभी हमारी हां कैली को मिल के एक मद्दूर परिवार था एंदाबाद में मैं कभी उनके अब भोजिन के लिए जाता था तो वहां एक बच्ची थी और कई भाषाय बोलती थी क्यों क्यों देख तो वो मद्दूरों की कॉलोनी थी तो कॉस्मोकॉलिट ही उसकी माता जी केरल से थी पिता जी बेंगाल से थे कॉरा कॉस्मोकॉलिण होने काण हिंदी चलती थी बगल में ये परिवार मराठी था और स्कूल जो होती थी वो गुजराती होती थी महरान था वो 78 साल की बच्ची बंगाली माराथी मलीयालम हिंदी इतनी तेज गaggi से बढ़िया बोलती थी और घवरबे पर पनट लोग बैटे है इससे बात करने हैं तो में वह करेगी करीगी तो मंखरीगी पुजराती करेगी अर्द साल की बच्ची थी यहनु उसकी उसकी प्रतिभाँ खिल रही थी और इसलिए मेरा तो आप से आगर रहेगा कि हमें अपना अपनी विरासत पे और मैंने ते इस बारलाल के लिए से भी कहा था पंच प्राण के बाद अपनी विरासत पे हमने गर्व होना चाहिए और हमें गर्व होना चाहिए कि हमारे पुर्वजों ने ऐसी भाषा हमें दिये कि हर हिंदुस्तानी को गर्व होना चाहिए हर भाशा पर गर्व होना चाहिए बहुत बहुत धन्यवाद माननी ये प्रधान मंत्री जी भुभाश रिक्ता पर आपके मार्ग दर्शन के लिए धन्यवाद Honorable Prime Minister Sir from the historically acclaimed city of Qatar Sunanya Tripathi who is a teacher requests your directions on an important matter Ma'am, please ask your question Namaskar Namaskar माननी प्रधान मंत्री शिनरेंडर मोदी जी मैं सुनेना त्रिपाथी विष्णमूर्थी वाल स्कूल कटक ओडिसा से हूँ मेरा प्रश्न यह है कि कक्षया में विद्यार्थियों को रूची पुन पढ़ाई के लिए कैसे आकरशित करें तथा जीवन का सार्थक मुल्य कैसे सिखाएं साथ ही कक्षया में अनुसाशन के साथ पढ़ाई को रोचे कैसे बनाएं धन्यबाद Honorable Prime Minister Sir, Sunanya Tripathi wishes your guidance on motivating students for taking interest in academics. Honorable Prime Minister Sir. यहने सवाल टीचर का था? यहान। सई दने? देखिए कि अज़कर अनुभव आता है कि टीचर अपने में खोई रहते हैं अब यह तो मेरे आधा वाक्य बोला अपने पकड़ लिया कि वह एक निश्चीत कि शिलेबस्त बीस मिनिट तीस मिट बोलना है अपना कड़कड़ बोल देते हैं और फिर इसमें कोई हिलेगा इधर दर तो देखा होगा आपने अब तो मेरे अपने बच्पन के अनुभव की बात बता तो आजकार तो टीचर अच्छे होते हैं मेरे जमाने में शायद ऐसा नहीं होगा इसलिए मुझे टीचरों के आलोचना करने का हक नहीं है लेकिन कभी कभी मैं देखा था कि टीचर जो तैयरी करके आये हैं और अगर वो भूल गए तो चाहते नहीं कि बच्चे पकड़ लें उनको उनकों बच्चों से छिपाना चाहते हैं तो वो क्या करते हैं एक काती दर्व एई खड़ा हो जाओ क्यों एसे बैठाएं क्यों ऐसा कर रहा है क्यों ढिटना कर रहा है यहने पूरी 57 मिनट उसमें लगा देंगे इतने में अगर विश्य याद आ गया तो गाड़ी वापिस आएगी वरना फिर बारों कोई हस पड़ा उसको पकड़ेंगे क्यों हस ताई तो अच्छा आज भी ऐसा ही होता है नहीं नहीं ऐसा नहीं होता होगा अब तो टीचर बहुत अच्छे होता है आपने देखा होगा टीचर भी अभी मुबाइल फोन पर अपना सिलिबस लेके आता है मुबाइल देख करके पढ़ाता है ऐसा करता है नहीं है और कभी उंगली धरुदर डब गई तो वह हाथ से निकल जाता है वह खोटता रहता है कि उसने पूरी तरह टेकलोलोजी को सिखा नहीं है जरूरी दो चार चीज़े सीख लिए और इधर उंगली अड़ गई तो फिर वो डिलीट हो जाता है या खिसक जाता है हाथ नहीं लगता बड़ा परिशान हो जाता है शर्दियों में भी पसे ना सूर जाता है उसको लगता है कि ये बच्चे और उसके कारण जिसकी अपनी कमियां होती है उसका एक स्वभाव रहता है दूसरों पर एक्स्ट्रा रॉब जमाना है ताकि अपनी कमियां बाहर ना आए है मैं समझता हूं हमारे शिक्षक मित्रों ने विद्यार्थियों के साथ जितना अपनापन बनाएंगे विद्यार्थि आपके ज्ञान की कसोटी करना नहीं चाहता है यह हमारा ब्रह्म है कि विद्यार्थि आपको कोई सवाल पूस्ता है तो आपकी एक्जाम ले रहा है जी नहीं अगर विद्यार्थि सवाल पूस्ता है तो यह मान के चलिए उसके अंदर जिग्यासा है आप उसकी जिग्यासा को हमेशा प्रमोट कीजिए उसकी जिग्यासा ही उसकी जिग्यासाही उसकी जिन्दगी की बहुत बड़ी अमानत है किसी भी जिग्यासू को चूप मत कीजिए उसको टोक मत दिजिए उसको सुरिए आराम से सुरिए अगर जवाम नहीं आता है तो आप उसको कहिए देख बेटे तुन्हें बहुत अच्छी बाप कही है और मैं तुम्हें जल्दबाजी में जवाब दूगा तो अन्याय होगा ऐसा करो हम कल बैठते हैं तुम मेरी चेंबर में आ जाना हम बाते करेंगे और मैं भी तुमको समझने की प्रहस करूँगा इविचार तुम्हें कहां से आ जा और मैं भी कोशिश करूँगा इन बिट्विन मैं गर जाकर के स्टड़ी करूँगा ज़र गूगल पर जाओंगा इधर उज़र जाओंगा पूछ लूँगा और फिर मैं तयार होकर क्या हूँगा फिर दूसरे दिन में उसको पूछूँगा अच्छा वही तुम्हें विचार आया कहां से इतना उत्तम विचार इस उबर में कैसे आया तुम्हें उसको पुछकार तो फिर कहिए देख सचमुच में ऐसा नहीं है रियालिटी यह है उस तुरंट स्विकार कर देगा और आज भी स्टूड़न्स अपने टीचर की कही हुई बात को बहुत मुल्यवान समगता है अगर एकाद गलत बता दी एकाद गलत बात बता दी तो उसकी जिंदगी में वो रजिस्टर हो जाती है और इसलिए बात बताने से पहले समय लेना बुरा नहीं है हमने बात में भी बताएं तो चलता है दूसरा डिसिप्लीन का सवाल है कि क्लास में कभी कभी टीचर को क्या लगता है अपना प्रभाव पैदा करने के लिए जो सबसे दूर्बल स्टूड़न्ट होता है उसको पुछे कि बताओं तुम समझे के नहीं समझे कि अब करता रहेगा है तू तुम में अच्छे ब्राइट स्टूड़न्ट है उनको कहता अच्छा बताओं तुम कैसे समझे इसको बढ़िया समझाएगा तो जो नहीं समझ रहा है वो स्टूड़न्ट की भाइसा अच्छी तरह समझेगा तो उसको समझा जाएगा और जो अच्छे स्टूड़न्ट है उनको मैं प्रतिष्ठा दे रहा हूं तो अच्छे बनने की सब्सक्राइब करें दूसरा जो इस प्रकार से अनुशासन में नहीं है ध्यान के इंद्रित नहीं करता है कि क्लास में भी कुछ रोगे और एक्टिविटी करता है कि टीचर अगर उसको अलग बुलाने कि अलग बुला करके बात करें प्यार से बात करें देख या कल कितना बढ़िया भी शहता अब तुम खेल रहे थे अब चलो आज खेलो मेरे सामने खेलो तो में भबेजा आएगा मैं भी देखूं क्या खेलते थे अच्छा बताओ तुम यह खेलने का काम बाद में करते और तुमने ध्यान दिया होता फाइदा होता यह नहीं होता उससे अगर समवात करते तो उसको एक अपनापन महसूस होता वो कभी इंडिसिप्लिन नहीं करत अजी लेकिन उसके इगो को अपने अगर हट किया तो फिर दिमाग फट गएगा कुछ लोग चतुराई भी करते हैं चतुराई भी कभी कभी कान आती है जो सबसे सरारती लड़का होता है उसको मोनीटर बना जेते हैं बनाते हैं ने मोनीटर बन जाता है तो उसको भी लगता है यार मुझे तो ठोड़ा ठीक से वहवार करना पड़ेगा तो वो फिर खुद को अपने आपको जड़ा ठीक करता है और सबको ठीक रखने के लिए अपने आपको एड़्यस करता है अपनी बुराईयों को कंट्रोल करने कोशिश करता है शिक्षक को प्रिय होने का प्रयास करता है और अल्टीमेटी परणामी आता है उसकी जिंदगी बदल जाती है और उसके माध्यम से क्लास्रूम का एंवार्मेंट भी सुधर जाता है तो अनेक तरीके हो सकते हैं लेकिन मैं मानता हूं कि हमें डंडा लेकर के डिसिप बहुत बहुत धन्यवाद का समाधान चाहती है माम क्रिप्य अपना प्रशन पूछिए गुद मॉर्णी ओनरेबल प्राइम मिनिस्टर मैसल्फ सुमन मिश्रा सराइ सिक यूर अड्वाइस और हाओ शुर शुद्ट बिहेव इन सोसाइटी थैंक यू सर दन्यवाद मैम मानिनी प्रिधान मंत्री जी स्टूडन सोसाइटी में कैसे बिहेव करें यही पुछना है ना आपको मैं समझता हूं कि इसको थोड़ा अलग दाइरे में रखना चाहिए है हम किस सोसाइटी की बात करते है जो हमारा सरकल है वो जीनके बीच हम बैठते उड़ते हैं कभी अच्छी बुरी बातों में टाइम बिताते हैं तेलिफोन पर गंटे बिता जेते हैं अगर उस लिमिटेड वर्तुल की बात करते हैं तो तो आप बच्चे को जैसा कहोगे वैसा यहां जूते पहन करके आओ यहां जूते निकालो यहां इस ढंक से विवार करो यहां उस ढंक से करो ऐसा आप कह सकते हैं लेकिन हकिकत यह है कि उसको एक घर के दाइरे में बंद नहीं रखना है उसको उसको समाज में जितना व्यापक उसका विस्तार हो होने देना चाहिए मैंने तो कभी कहा था शायद परिक्षा पर चर्चा पर ही कहा कहीं और कहा मुझे आप नहीं है मैंने कहा था कि दस्वी बानवी की एक्जाम के बाद कभी बच्चे को पहले अपने स्टेट में उसको कहो कि लोग ये पैसे तुम्हें इतना देते हूँ और पांच दिन के लिए तुम इतनी जगा के घुम करके वापिस आओ और वहाँ के फोटो वहाँ का वरनन सब लिक करके लिया आओ फैको उसको हिम्मत के साथ आप देखें वो बच्चा बहुत कुछ सिक करके आएगा जीवन को जान करके उसमें विश्वात बढ़ेगा फिर वो आपको ये नहीं चिलाएगा और बारवी का है दुसकों को तुम राज्य के भाहर जाकर करको आओ देखें ये इतने पैसे हैं ट्रेन में जाना है विदाउट रिजर्विशन जाना है सावान इतना होगा ये तुझे खाना दे दिया है जाओ इतनी चीज़े देखक करके आओ और आकर के सब को समझाओ आपने सचमुच अपने बच्चों का ट्राइल लेते रहना चाहिए उनको समाच के भिन भिन बर्गों में जाने के लिए प्रेदित करना चाहिए उसको कभी पूछाना चाहिए कि तुम्हारी स्कूल में इस बच्चे ने इस बार अच्छा खेलाता तुम उसको मिले क्या जाओ उसकी घर जाके मिलके आजाओ फलाने बच्चे ने विज्ञान मिले में अच्छा काम किया ता तुम जाकर के मिलके आये क्या अरे जाओ जरा मिलकर क्या हो उसको उसकी उसका विस्तार करने का उसको आपको अवसर देना वहसा करना चाहिए ये करना चाहिए वो नहीं करना चाहिए करिपा करके उसको बंधनों में मद बांधिये आप मुझे बताईए को ये फर्मान निकाले कि अब पतंगों को पतंगे बोलते हैं ने पतंगों को उनिफर्म पहराएंगे तो क्या होगा क्या होगा कोई लोजिक है क्या हमें बच्चों का विस्तार होने देना चाहिए उनको नए नए दारिये में ले जाना चाहिए मिलवाना चाहिए कभी हमें भी ले जाना चाहिए उसको हमारी हाँ छुट्टियों में रहता थ कि मामा के गर जाना फलानी जगा पर जाना यह क्यों होता था इसका अपना एक आनंद होता है उसके एक समस्कार होते हैं एक जीवन की रचना बनती है हम अपने दाइरे में बच्चों को बंद मत करें हम जितना ज्यादा उनका दाइरा बढ़ाएंगे हां हमारा ध्यान रहना हमारा ध्यान रहना चाहिए कि उसकी आदते कहीं खराब तो नहीं हो रही है कमरे में खोया हो तो नहीं रहता है उदासिन तो नहीं रहता है पहले भोजन पर बैरता था तो कितनी हसी मजाग करता था आज कल हसी मजाग बंद कर दी क्या प्राब्लम है माबाप को तुरंट स् वो एक अमानत के रूप में इश्वर ने उसको एक अमानत दी है इस अमानत का सवरक्षन सवर्दन उसका जाईत्व है ये भाव अगर होता है तो परना मच्छे आते हैं ये भाव अगर होता है मेरा बेटा है मैं कहूंगा वो ही करेगा मैं ऐसा था विसले तूजी ऐसे बनना कि हमें समाज के विस्तार की तरफ उसको ले जाने का प्रयास करना चाहिए उसको जीवन की भिंड भिंड चीजों में जुड़ने के लिए प्रेजित करना चाहिए मैं तो कभी कहूंगा मान दीजे आप क्या वो साप 66 वाले लोग आते हैं कभी बच्चे को को बहुत तुम जाओ इसके साथ बात करो वो कहां का रहने वाला है कहां से निकला इस दंदे में कैसे आ गया क्यों सिखा चलो मुझे समझाओ वो उसको पूछ कर क्या हो उसकी सम्वेदना जग जाएगी जी वो क्यों ये काम कर रह जानना सुखना सहज बन जाएगा कोशिश करनी चाहिए कि आपके बच्चों का विस्ताथ जादा हो वो बंदनों में न बन जाएग उसको खुला असमान दीजिए उसको अवसर दीजिए वो समाज में ताकत बनके उपरेगा बहुत बहुत धन्यवाद कर दिद कर देश बनेशन प्रазывology कर आद फ्रे चाहिज परूम नेम τह्यं चाहिवाज भरेगा सीनल प्र कि शल tastes of a spectacular event that was a symphony of inspiration and encouragement, a melody of memories that will forever resonate within our hearts. We extend our deepest thanks and gratitude to the Honorable Prime Minister for gracing this hall with his presence and infusing us with his radiant spirit. Pradhan Mantri Ji Dwarah Pariksha Pe Charchane हमारे जैसे करोडो बच्चो की बेचैनी, घबराहट एवं हार मानने की प्रवर्ती को उत्साह, उमंग एवं सफलता की ललक में बदल दिया है. धन्यवाद माननिय प्रधान मंत्री जी कोटी कोटी धन्यवाद. आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद और मैं जुरू चाहूँगा कि हमारे विद्ध्यारफी, हमारे अभी भावक, हमारे टीचर्स, ये अपने जीवन में ताय करें, कि परिप्षा का जो बोज बढ़ता चला जा रहा है, एक मातावन क्रियेट हो रहा है, उसको जितना ज़्यादा हम डाइलूट कर सकते हैं करना चाहिए, जीवन का उसको सहज हिस्सा बना देना चाहिए, जीवन का एक सहज क्रम बना देना चाहिए, अगर ये करेंगे, तो परिप्षा आपने आप एक उत्सों बन जाएगी, हर परिप्षा का जीवन उमंग से भर जाएगा, और ये उमंग उतकर्ष की गारंटी होता है, उस उतकर्ष की गारंटी उमंग में है, उस उमंग को लेकर के आप चलें, यही मेरी आपको शुक्तामनाय है बहुत बहुत धन्यवाद